जिस मुवी को आज में explain करने जा रही हूं उसका basic point यह है ति अगर इंसान को उसके जिंदरी में उसकी desire के मताबिक सब कुछ मिनने लग जाए तो यह उसके लिए किसी खत्रे से कम नहीं होता क्योंकि उस इंसान का लालच बढ़ता रहता और जाहिर है कोई भी चीज हासिल करन है जबके केट एक translator होती है लेकिन वो दोनों इस जोग को skip कर चुके थे और यहां पर उनोंने कुछ new करना जिस घर में वो लोग shift होते हैं उसके आसपास तो कुछ नहीं होता लेकिन वो घर बहुत बड़ा खुबसूरत होता है घर को explore करते हुए मैट को एक अजीबो गरे किसम का room मिलता और उस room के log की चावी भी उने समान में मिल जाते हैं और जैसे ही वो दोनों उस room को open करने जाते हैं घर की सारी lights खुबाफुद ब्लिंक होना शुरू हो जाते हैं और इसके साथ ही lights off हो जाते हैं अगले दिन ही लोग electrician को बलाते हैं और उसे basement में लेकर जाते क्योंकि basement wire से भरा हुआ और यहां तक कि कोई भी corner ऐसा नहीं था जहां पर wires ना हो और घर के नीचे पिल्कुल center में एक wheel होता जिसमें कुछ lights जल रही हो घर की सारी lights तो off होती हैं लेकिन वो lights जल रही होती हैं सबसे पहले जो लोग यहां पर रहते थे उनका यहां पर murder भी हुआ यह सुनते ही मैट काफी डर जाता है और वो सोच में पढ़ जाता है कि हम एक ऐसे घर में रह रहे हैं जहां पर किसी का murder हुआ और जाहिर है उन लोगों के लिए यह काफी डेंजर था इस सब बातें को के सब बातों के बाद मैट एक लेकर अकेला ही इस रूम में बैठा रहता है और वो विश करता है कि काश मेरे पास एक और ड्रिंग की बोटल और तब उसके पास पड़ा हुआ लेंग करता है और कुछ देर के लिए लाइट चली जा और जब लाइट आती है तब उसके सामने लोटल पड़ी होती है जिस से देखकर वो काफी डर जाता है कि अक्या हुआ और वो बाटल एक्जैक्टली उसकी बाटन जैसे ही होती नेक्स्स मौनिंग जब कीया ङुटती है लेज़ा küçük रगती है तो ब्रैटा की बाता है तब मैट उसे रहन झालिटी कि यह जब सुनल मे केट को भी विश करने को कहता है इस पर केट कहती है कि मुझे अच्छी सी जॉब दे दो इस पर मैट उसे समझाता है यह रूम कोई चीज देता है जॉब नहीं दे सकता किसी थीम की खौहिश करो और कि दूमें वह मिल जाए लिए तब वह पैसों की डिमांड करती है जिस पर लाइट फिर से बिलिंक होती है और एक कॉर्णर में उन्हें पैसे मिल जाते हैं पहले तो केट को यह सब कुछ अच्छा नहीं लगता है जिस पर मैट उसे काफी समझाता है लेकिन इसके बार उन लोगों को इसके बारे में काफी क्रेज हो जाता है और वह अलग अलग किसं लेकिन अब उस रूम के इन्वैलिड होने का टाइम आ चुका होता है जिस पर केट काफी परिशान रहने लगती और मैट उसे फैमली प्लैनिंग के बारे में ट्राई करने का कहता है लेकिन इस बात पर केट राजी नहीं होती है क्योंकि इससे पहले वी दो बार उसका मिस् केट पर शाउट करता है कि हमने सिर्फ चीजों को विश्क करना था इसका अजाम क्या हो सकता है वह दोनों इमोशनली काफी वीग हो चुके थी और बच्चे को दुबारा गायब भी नहीं कर सकता है मैट इस घर में होने वाले मडर की आर्टिकल इंटेनेट पर देता है चोंडों को पता चलता है कि ये लोग उसी घर में रह रहे हैं जिस पर वो कहता है कि जितना जल्डी पॉसिबल हो सके उस घर को छोड़ कर चले जाओ घर वापिस जाते हुए मैट अपनी गाड़ी में पेट्रोल फिल कर वाता है और जब वो अपनी पॉकेट में हार डालता है तब वो देखता है कि वहाँ पर पैसे नहीं है बलकि मिटी है और यहाँ पर उस रूम के बारे में एक बड़ा सिक्रेट पता चलता है और वो ये है कि उस रूम से विश्की गई चीज़ अगर उस घर से बाहिर जाएगी तो वो डिस्ट्रॉय हो जाएगी वो भाग कर घर पापी साता है और फिर से पूरे घर को एक्स्प्लॉर करता उस वजह को जाने की कोशिश करता है कि ऐसा क्यूं होता है आखिर इसके पीच्छी लाजिक या लेकिन उसे वायर्स के इलावा वहां पर कुछ नहीं मिलता और यहीं नहीं उस बेस्मेंट के इलावा वहां पूर कुछ तेर की बाद बच्चे के रोने की आवास तो बंद हो जाती है नेकिन केट जो जो से चिला रही होती है जोके मैट को बुला रही होती है तब मैट उन दोनों को अंदर लेकर आता और तब हम एक बड़ी अजीब चीज दिखते हैं कि उनका वो छोटा सा बच्चा और चूटा बच्चा नहीं रहा था बलकि वो तक्रीबन साथ-ाठ साल का लड़का बन चुका था और फिर हमें पता चलता है कि अगर कोई जिन्दा चीजे वो रूम देगा अगर वो उस घर से बाहर जाएंगी तो उनकी उमर आइस्ता इस्ता बढ़ती जाएगी और एज इंक सिप्स एप्रेट रूम में रहने लग जाते केट अपने बचे श avenских उपस्पा थाना से अपने बलैकम गालर टेका में उसका बाहर जाना लाव नहीं है और्शे को लेंड हैं को लेकर बालसाल में काफी फिलर एकी मॉर्त वाइन को पहुँचता है और यस्ता अगले दिन अपने मैजनैशन से फ़ो बहुत बड़ा गार्डन बना देता है यहाँ पर बहुत सारे होता है कि उस बच्चे के पास काफी पॉवर्स इसका इस्तमाल करकि वो कुछ भी कर सकता और यहीं नहीं वो बच्चा उन के लिए किसी खत्रे से कम नहीं था इसी दुरान मैट के पास मेंटल अजालम से जॉन डोगा फोन आता है और वो अपनी रियालिटी बताता है कि उसने क्यूंँ उसकापल को कतल किया वो कहता है कि मैंने उसकापल को इसलिए मारा था क्योंकि उन लोगों ने उस रूम से को मारना पड़ेगा जो तुमें इस दुनिया में लेकर आया और यही वज़ा है कि वो विश करने वाली और वही मार देता और इसके साथ-साथ उसके हैस्बन को भी मार देता और इसी वज़ेसे वो जेल में भी चला जाता यह सारी कन्वर्सेशन के दूसरे फौन से सुन लेती है और गुस्षी में गाड़ी लेकर घर से चली जाती है कि उसने कितनी बड़ी गलती कर लेट नाइट वो घर ही नहीं आती और ड्राइब करती रहत और घर पर शेन अपनी मदर के लिए पोच रहोता है इस पर मैड को काफी गुस्सा आता है तब मैड उसे रियालिटी बता देता है कि तुमें हमने उस रूम से विश्च किया था और अगर तुम इस घर से बाहिर जाओगे तो पांच मिनिट में तुम बड़े होगे और और बिल्कुल ऐसे ही हो जाते हैं जैसे बाप और बेटा जब आधी रात को केट घर वापिस आती है तो उन दोनों को साथ देखकर काफी खुश हो जाती है कि आफ्टर और मैड ने उस बचे को सैप्टो किया फिर मैड की आप खुल जाती है और वो दोनों रूम में अकेले और शेन उन दोनों को दर्वाजी के बाहर से देख लेता और वो अपनी दिल में अपनी मदर के रिए एक अट्रैक्शन को फील करता है और उसे सारी वियालिटी भी पता चल जाती है और अगले दिन जब वो घर से बाहर जाता है और अंदर वापिस आता है तो एक 17-18 साल का लड़का बन चुका होता है और अंदर आकर वो मैट को मारने की कोशिश करता है इस दोरान केट को चोट लग जाती है और वो बिहोश हो जाती है जब केट होश में आती है तब मैट उसे बताता है कि हम दोनों के दर्मियान फाइट होई थी और इसी दोरान वो मर गया और य कि यहां पर हमें सर्वाइफ करने लिए सब कुछ मिल सकता और हमें यह जगा छोड़ने नहीं चाहिए केट को एहसास होता है कि मैट का बिहेविर बदलता जा रहा और वो काफी अजीब होता जा रहा और देखते ही देखते हैं और तब पता चलता है कि मैट नहीं है यह बन Чका दो की च λέता है उसकी आँख कुलते है और वो पूरे घर में उन दोनों को ढूरता है लेकिन इसकी वावजूत भी वो दोनों उसी कहीं भी नहीं मिलते है और यहां तक कि वो रूम भी लॉक होता है और उसके साथवले दिवार में वो बहुत बड़ा हॉल करके अंदर चला जाता है और वहां पर उसे वो सारी वायर्स मिलते हैं जिने वो हटाकर उस दिवार के दूसरे पार चला जाता है और वहां पर उसे इतने घर जैसा ही सारा इंवार्मेंट नजर आता है और तब मैट समझ जाता है कि सारा किया धरा शेन का है वो डव केट के सामने दो-दो मैट आ जाते हैं जिस पर वो काफी इस अपर उत मेक्जी हो जाती है और यहां पर वो शेंप जोहीं को बुलाती है जिस पर वो रिस्पॉस करता है तम उसरे सर जा tääल क Chili मैट कौन है और शेंट कौन है और के मैट को लेकर वहां से भागने रगती है लेकिन वो सब कुछ शेन की पावर से हो रहा था वो पूरे घर का सैट अप चेंज करना शुरू कर देता है और उन्हें भागने का कोई रास्ता ही नहीं मिल जो असली मैट था वो तो घर से बाहर भाग रहे हैं जिस पर शेन भी उन जाती है और वो एक ओल्ड मैन बनके वहीं पर मर जाता है इन सब के बाद केट काफी डिस्टरब रहती है और फिर वो उस घर को छोड़ देते और इसके साथ ही मोवी एंड हो जाता है